सर मैं अपने क्रेडिट कार्ट के बिल का पेमेंट नहीं कर पा रहा हूँ और अगर दो महीने तक ना करूँ तो क्या ऐसा हो सकता है सर मैंने क्रेडिट कार्ट थो ले लिया पर मुझे क्रेडिट कार्ट चलाने नहीं आता था और मैंने उससे purchasing अपने दोस्त को करवा दिया है आप मेरे साथ क्या होगा सर मैंने credit card ले लिया मैंने pin जनेट भी नहीं किया और उसका bill आ गया है सर अब क्या करूँ तो इस परकार के सवाल जो आप लोग regular पूछते हैं credit cards related तो दोस्तों इन सवालों को लेकर मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कि अगर आपने credit card ले लिया है credit card को यूज कर लिया है और अब आप पैसे होते हुए या नो होते हुए भी आप चाहते हैं कि मैं bill ना भरू या bill कैसे भरू या bill कैसे आएगा जब मैंने इसका OTP भी जन्नेट नहीं किया है तो इन सारे सवालों का जवाब इस वीडियो में आपको मिल जाएगा कि कैसे credit card को यूज करें और credit card यूज करने के पैसे नहीं है तो क्या करें वीडियो को आन तक देखिएगा मैं हूँ अबदुल और आप देख रहे हैं दोस्तों स्वागत है आपका एक नए वीडियो में credit card एक plastic money जो बैंक आपको provide करता है cinema hall में किसी mall में railway station पे call पे या हर उस public palace में जहांपे gathering बहुत होती है देखिए आपके office के आज पास भी कोई credit card वाला खरा होगा आप किसी ऐसे complex में घुम रहे हैं जहांपे लोगों का आना जाना है वहाँ पे भी कोई न कोई मिल जाएगा cinema hall में ticket कटवाने से पहले आपको कोई credit card वाला offer करेगा कि सरीये card से आपको ये advantage मिल जाएगा तो दोस्तों credit card एक plastic money होती है जो आपको बहुत सारे discount के साथ 50 दिन तक यूज करने के लिए time देता है हो सकता है कि अगर आप एक shot खड़ी देनों तो दूसरा फिरी एक movie ticket लेने तो दूसरी फिरी अग reward जादा से जादा reward point और 50 दिन तक grace period मिलता है तो credit card एक अच्छा product भी होता है लेकिन तब आपको उसके बारे में पूरी information है और information के बाद आप उसको उस जगह पे use कर रहे हैं जहां पे आपको maximum advantage मिल सकता है जैसे travel का credit card आपको traveler में फाइदा देगा online shopping में फाइदा नहीं देगा grocery का credit card movie ticket देने में आपको फाइदा नहीं देगा लेकिन movie का credit card आपको movie दिखाने में फाइदा देगा petrol का credit card आपने लिया है और उससे अगर आप दर रहे हैं movie ticket की purchasing तो आपको फाइदा नहीं मिलेगा तो हर credit card के लिए एक अलग-अलग segment बना हुआ है कि कोई cash back credit card है कोई reward credit card है कोई petrol credit card है कोई movie credit card है कोई traveler credit card है तो अलग-अलग credit card अलग-अलग चीजों के लिए design किया गया तो दोस्तों अगर आपको किसी ने credit card किसी भी जगह पर चिंगम की तरद दे दिया है और आपको अपने credit card को चलाने नहीं आता है तो आपको credit card कैसे चलाएना है credit card क्या होता है bank क्यू देता है क्या फाइदा है क्या नुकसान है इसका information आपको होना चाहिए है? नहीं है? ये playlist को जाके देखिए सारी information आपको मिल जाई माल इस credit card bank ने आपको दे दिया है और दोस्तो आपने उस credit card को सबसे पहला question ये रखते है कि आपने use कर लिया और आप चाहते हैं कि मैं उसका payment दो महीने के बाद करूँ तो दोस्तो यहाँ पर इस सवाल का जवावी है कि credit card bank जब आपको देता है तो 50 दिन का time देता है तो credit card अगर है और आप payment करने में असमर्थ है तो जितना आपने use किया है उसका minimum do देने के लिए bank आपको कहता है यानि कि अगर 1,00,000 रुपे का credit card है आपने उसमें से 10,000 रुपे use किये हैं तो दोस्तो 10,000 का bill नहीं आएगा वहाँ पे आपको 1,000 रुपे का bill आएगा आप उस payment करके बाकी पैसर को carry forward कर सकते हो जिसमें आपको सारे 3% का ब्याज पलस GST सर्चार्ज वगरा के साथ next bill में आएगा आप इस काम को कर सकते हो दूसरा तड़ी का दोस्तों यहाँ पे है कि आप उस bank को bank से बात करके टोपी घुमाने वाला आपको मैं एक तरीका बता देता हूँ कि आपका credit card जो 1,000,000 का है उसमें 10,000 पे आपने खर्च किया है 90,000 बचा हुआ है बिल जनरेट हो गया है आप उसमें से फिर 10,000 रुपे किसी भी तरीके से swipe कर लीजिए किसी petrol pump पे जाकर किसी grocery की दुकान पे जाके किसी app में add करके और आप उस पैसे से पिछला bill जो आया हुआ है आप उसका payment कर दीजिए अब जो नया bill आपका आएगा वो फिर bill cycle के बाद आएगा तो 2-3 महिने का अगर आप करना चाहते तो इस परकार यह जो तरीके मैंने आपको बताएं कर सकते हैं दूसरा question जो आप लोगों का question होता है कि sir मेरे दोस्त ने मेरे credit card से पैसे निकाल ली है मैं उसका payment कैसे करूँ तो दोस्तो अगर आप लोग credit card लेके उसको नीजी संपत्ति मान के अपने दोस्तों के साथ share कर देते हैं तो समझ लिए आप अपने पायर पे कुलाडी मार रहे हैं अपनी गारी और अपनी बीबी लोगों को नहीं देना चाहिए ठोक के डेटे हैं जोक है दिल पे मत लेना बता रहा हूँ इसी परकार तीसरी चीज करेटिट कार्ड है आप किसी को भी मत देना क्योंकि अगर वो पैसा यूज कर लेंगे पेमेंट नी करेंगे तो बैंक उनसे नहीं पूछेगा कि भाई तूने उस पैसे को क्यी यूज किया आप से पूछेगा आपका सिबिल और आप से पूछेगा बैंक और बैंक ऐसे पूछेगा कि आपके कान से खुन निकाल सकता रिकवरी की माध्यम से तो आगर आपका दोस्त ने आपका से रेडिक कार्ड यूज कर लिया है आपने मुहबत में दे दिया है तो दोस्तों उसको बोलो कि इस पैसे को ये माई में कनवर्ट करके बैंक को दे दे बैंक अगर ये माई के लिए तयार हो जा तो बैलन गूड है अगर तयार नहीं होता है तो जो तड़ीका मैंने पहले बताया उस तड़ीके को आप अपना ये नहीं अगर आपका दोस्त पैसे देने में दोस्त आपका आना कानी कर रहा है तो भाई यहां पे आपको एक काम करना है अगर इंकम नहीं है तो सेटलमेंट कर लेना है अगर इंकम है तो आप उसको पेमेंट कर दीजिए उस कार्ड को ब्लॉक करिए या फिर आप उससे लेके पास रखिए और G1 में थोड़ा-थोड़ा करके उससे ले लीजिए अगर पे करेंगे तो आपका सिविल अच्छा रहेगा अगर आप पेमेंट नहीं करेंगे सेटलमेंट करेंगे तो आपका सिविल खराब हो जाएगा और सिविल खराब होने के बाद आपको फ्यूचर में बैंक लॉन वगरा नहीं देगा तो जो 20-22 साल के लॉन डे इस वीडियो को देख रहे हैं समझ रहे हो गए कि क्रेडिट कार्ड आपका पैसा नहीं होता बैंक का पैसा होता है यार दोस्तों पे पार्टी में खर्च कर लोगे जूते चपल खरीद वादो ऑनलान सौपिंग लटिया वाजी पे पैसे खर्च कर दोगे या इदा दूर खर्च कर लोगे अगर उसने पैसे नहीं दिया तो तुम्हारा से विल खराब हो जाएगा तो आपको साब्धान रहना है तीसरा कोस्चन जो आप लोगों का कोस्चन होता है तर मैंने पिन भी जरनेट नहीं किया और बिल बन गया है मैं क्या करूँ तो दोस्तों यहां पर आपको मैं जवाब देदू कि क्रेडिट कार्ड का जब आप लोगों का पैकेट आता है तो पैकेट के अंदर OTP बनाने के लिए आपको टाइम मिलता है लेकिन उसकी जो सेकंड टीम होती वो बिल भेज देती है अ पैंदी सेब करेडिट कार्ड है वो कार्ड आ गया आप ने पिन भी जन्येट नहीं किया बिल आ गया 500 रुपए पलस 180 रुपए 680 रुपए का तो यहां पर आपको इमानदारी से 600 रुपए पे कर देने हैं बिल जन्येट हो गया है तो पिन जन्येट करिए फिर आप उस कर करेडिट कार्ड को स्वैब करिए उसमें कुछ कंडिशन होता है जैसे स्विया सिंपली सेब में 2000 रुपए अगर आप साथ दिन में खर्च कर देंगे तो जो आपका 580 रुपए गया है उसमें से 500 रुपए आपका वेवफ हो जाए जा ठीक है ना मैंने इस क्रेडिट कार् अगर आपने नहीं देखा तो जाकर देख सकते हैं और इस परकार आप जब उस परिल को पेमेंट कर देंगे तो आप करेडिट कार्ड को चलाना सीख जाएंगे करेडिट कार्ड में बिल साइकल होता है 30 दिन यूज़ करो और 15-20 रुपए नहीं देंगे तो बैंक आपका क कुछी नहीं करेगा करेडिट कार्ड को ब्लॉक करके सिविल में आपका दे देगा कि भाइस बंदे ने पैसे ने दिया और आपका सिविल बनने से पहले खराब हो जाएगा तो दोस्तों इस परकार अगर आपको किसी ने करेडिट कार्ड दे दिया है तो आपको पहले तो के बारे में पुरी information लो और information लेने के बाद आप उसको अच्छे से यूज करो लेकिन जीवन में एक credit card के बाद 2, 2, 4, 2, 6, 8 हमारे देश में जितने bank credit card दे रहें अगर आप लोग सब card को बनवा लेते हो तो याद रखना जिनके पास जादा credit card होता है उनके saving account में 0 रूपिया होता है क्योंकि उनकी जिन्दगी credit card पे चल रही होती salary आते ही पैसा वहाँ चला जाता है जहां नहीं जाना चाहिए तो नहीं नहीं job join किये आप investment के लिए तयारी करें पैसे जोड़ें और जोड़ने के बाद कुछ खड़ी-दाड़ी करें तो ज्यादा बढ़िया होगा credit card के जुंचुने पे अगर आप उड़ेंगे तो दोस्तों उरान तो आपको मिल जाएगी लेकिन आपका धराम से नीचे गिर जाएंगे पता भी नहीं चलेगा वासर करता हूँ इस वीडियो में जो आपको information दी है आप उसको दिल में रखेंगे दिमाग में रखेंगे और द चैनल पर नहींते सब्सक्राइब करके बेल बटन दबाईए ताकि आने वाली वीडियो सब्सक्राइब पहले मिलते रहे हमारी बेल साइट है www.hk tips.com विजिट करिए ब्लॉग परिए ब्लॉग मिलेगा वह जो आपके काम का हो हाँ वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे ह See you!